जय हिंद सभी को। तो बहुत दिन के बाद फिर आज हम आप लोग से मिल रहे हैं, तो थोड़ा सा बातचीत करेंगे कि आप लोग का जो ssc gd का एग्ज़ाम का रिजल्ट जो है वो तो आपको पता होगा कि 15 अप्रैल को शायद आने वाला है। इसका मतलब यही हुआ कि कंपटीशन और बढ़ गया। अब कंपटीशन बढ़ा कैसे? कंपटीशन बढ़ने का मतलब ये हो गया कि कट ऑफ हाई जाएगा। तो हाई क्यों जाएगा? अब हाई जाने का मतलब ये नहीं है कि 2018 के, के कट ऑफ से ऊपर चले जाएगा, वो तो मैक्सिमम कट ऑफ था 2018 में, उतना कट ऑफ तो इस बार जाने का संभावना ही नहीं है, क्योंकि इस बार नेगेटिव मतलब माइनस मार्किंग है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये था अगर आप लोग का फरवरी में रिजल्ट आ जाता और मार्च सब में अगर रनिंग होने लगता, फिजिकल अगर होने लगता, तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे और, और ख़ास करके ssc gd या ये इन सब एग्ज़ाम में लगभग ऐसे कैंडिडेट भी बैठते हैं जो सिर्फ एग्ज़ाम निकालने के लिए बैठते हैं कि देखें मेरा एग्ज़ाम का तैयारी कैसा है, एग्ज़ाम क्वालिफाई कर पाते हैं कि नहीं। वास्तव में उनका फिजिकल का कंडीशन बहुत ख़राब रहता है, ठीक है, और एग्ज़ाम निकाल लेते हैं, लेकिन अब तो रिजल्ट देना है उनको वही 12 गुना, तो उनमें रिजल्ट तो वही काउंटिंग होगा। और जबकि वो स्टूडेंट जो जिनको सिर्फ एग्ज़ाम निकालना था वो तो दूसरा स्टूडेंट का सीट खा गया और वास्तव में वो रनिंग कर नहीं पाता है, और फिर एसएससी जो है फिर रिवाइज रिजल्ट भी नहीं देगी। कहने का मतलब ये हुआ कि इस बार कंपटीशन, देखिए सबसे साधारण सिस्टम ये समझिए कि एसएससी कांस्टेबल जीडी के वैकेंसी में ये प्रक्रिया जितना लेट होते जाएगा, जितना विलंब होते जाएगा, कंपटीशन बढ़ने का उतना ही डर रहता है। कारण है, मान लीजिए जो स्टूडेंट फिजिकल का तैयारी नहीं कर रहा था, मतलब पूरा कमज़ोर था फिजिकल में, उसको लगता था कि होगा कि नहीं होगा, लेकिन अब वो क्या करेगा, थोड़ा सा प्रयास करेगा फिजिकल करने का, रनिंग करने का। और मान लीजिए अप्रैल में आप लोग का रिजल्ट देगा और कोई कंफर्म नहीं है, टेंटेटिव लिखता है एसएससी अपने कैलेंडर में, तो अप्रैल में तो खैर आ ही जाएगा जब वो लिख दी है तो। तो अप्रैल और उसके बाद मई, उसी मई सब के आसपास मान लीजिए ना आप लोग का रनिंग होगा, ठीक है। रनिंग में कोई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होता है, टेंशन नहीं लेना किसी को, जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो मेडिकल के समय में होता है, ठीक है। तो मान लीजिए मई में, मई ही मान के चलिए, और भी दूर भी जा सकता है, लेकिन आप लोग मई मान करके चलिए कि मई में आपका फिजिकल होगा। तो आप समझिए कि जो स्टूडेंट फिजिकल में कमज़ोर था उसका भी फिजिकल अच्छा हो जाएगा। और 5 किलोमीटर का रनिंग है, कोई बड़ा चीज़ तो ऐसा नहीं कि आप लोग आर्मी वाला रनिंग में जा रहे हैं एकदम मतलब 5 मिनट, सवा पाँच मिनट, साढ़े पाँच मिनट समय देगा, ऐसा तो नहीं है। 23-24 मिनट समय है, बहुत अच्छा से मतलब निकाल सकता है रनिंग कोई भी। तो थोड़ा सा भी इसमें वो भी स्टूडेंट आ जाएगा जिसका रनिंग कमज़ोर था, वो रनिंग बना लेगा, ठीक है। तो अब क्या हुआ, मतलब मेरिट तो उसका अच्छा था ही, अब रनिंग में भी वो आ गया। और मेडिकल उडिकल वो सब स्टूडेंट का मतलब क्या बताएं, मेडिकल तो स्टैंडर्ड अच्छा ही होता है, ए टू स्टैंडर्ड है मेडिकल का, आपको पता होगा। आँख जो देखिए मेडिकल स्टैंडर्ड के बारे में हम अभी क्या बताएं, समय तो उनको मिलता ही नहीं, नहीं तो सब कुछ और क्लियर करके बताते हैं कि ए टू जितना भी मेडिकल स्टैंडर्ड होता है, A one, A two, B one, B two, जितना भी होता है, ठीक है, सब में एक ही चीज़ का फ़र्क रहता है, आँख का, ठीक है। आई विजन टेस्ट जो होता है उसमें मतलब आप लोग का ए टू वाले में जो है एक आँख जो है आपका सिक्स बाय सिक्स और एक आँख आपका सिक्स बाय नाइन होना चाहिए, ठीक है। तो लगभग तो देखिए ठीक ही रहता है, लेकिन मेडिकल में बहुत सारे स्टूडेंट को छांटा जाता है और इस बार तो देखिए कैसे कैसे क्या क्या होता है, फिर आगे अपडेट देते रहेंगे। समय मिला तो आज, आज संडे था, बहुत दिन के बाद फिर हमको वीडियो बनाने का मौका लगा। यूट्यूबर <laughs> यूट्यूबर सभी ठीक है, डेली कम से कम वीडियो तो बनाता है। हाँ, तो हम क्या बोल रहे थे कि कंपटीशन हाई जाएगा, तो जितना लेट होगा, मान लीजिए जो स्टूडेंट फिजिकल में तैयारी नहीं कर पाए थे वो भी फिजिकल का तैयारी करके निकाल लेंगे फिजिकल। उसके बाद मेडिकल का समय आया, मेडिकल में जितना लेट होता है आपको बता देते हैं हम। देखिए इसमें कुछ छुपाने नुकाने वाला बात नहीं है, पिछले बार भी हम बताते हैं, ये सच्चाई है कि जितना फिजिकल सॉरी जितना मेडिकल लेट होता है ना, उतना ज़्यादा मतलब सेटिंग वोटिंग होने लगता है। किसी कैंप में सेटिंग होने लगा, किसी किसी के माध्यम से सेटिंग होने लगा, इतना लाख रुपया देंगे हमको पास करवा दो, ऐसा सिस्टम चलता है, ठीक है। लेकिन इस बार नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से कि इस बार नहीं होगा। पिछले बार भी डायरेक्ट मेडिकल में सेटिंग नहीं हुआ था, रीमेडिकल और मेडिकल के बीच में जो वो कोरोना वाला जो गैप आ गया था ना, उसके बीच में लगभग लड़का जो रीमेडिकल में गया था लगभग को पास कर दिया गया, और इसी कारण से पिछले बार का cut off बहुत हाई चले गया, ठीक है। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। अब तो कोरोना वोरोना की स्थिति खराब हो गया, मतलब अब कोरोना हमको नहीं लगता कि ऐसा संभव है कि फिर से आए, तो मेडिकल और रीमेडिकल में ज़्यादा दिन का अंतर नहीं रहेगा और उसके बीच में सेटिंग भी नहीं हो पाएगा उतना, तो मेरिट हाई नहीं जाएगा। लेकिन अगर प्रक्रिया विलंब हुआ, मतलब बिल्कुल अगर धीरे धीरे प्रक्रिया चला, तब तो कहीं ना कहीं सिस्टम ख़राब होगा। और किसी का मान लीजिए मेडिकल में कोई प्रॉब्लम है तो वो बच्चा पहले मेडिकल के लिए फिट होगा, जाएगा तो फिट हो ही जाएगा वहाँ पर। तो कहने का मतलब कि अगर फटाफट प्रक्रिया होते रहता है ना, मान लीजिए फरवरी में दिया रिजल्ट आप लोग का, मार्च में रनिंग करवा लिया, तो बहुत स्टूडेंट नहीं दौड़ पाता रनिंग में, तो कुछ एकदम परफेक्ट कैंडिडेट बचते, उनका मेडिकल होता तुरंत होता है दो महीना में, एकदम परफेक्ट सब एकदम चुना हुआ सब स्टूडेंट बचता। तो क्या होता है, जो स्टूडेंट रनिंग वनिंग करने जानता है अच्छा, जो मेडिकल स्टैंडर्ड अच्छा रहता है ना, उसका लगभग हम देखें कि पढ़ने में उतना माहिर नहीं होता है। कुछ कुछ कैंडिडेट होते हैं जो कि पढ़ते भी हैं दौड़ते भी हैं, लेकिन लगभग आप लोग भी जानते होंगे कि जिनका पढ़ाई अच्छा रहता है उनका रनिंग अच्छा नहीं रहता, जिनका रनिंग अच्छा रहता है उनका पढ़ाई अच्छा नहीं रहता। तो ठीक उसी प्रकार से अब कंपटीशन हाई नहीं जाएगा। कहने का मतलब ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो है अब रनिंग अच्छे से करेंगे, उनके पास दो तीन महीना का समय एक्स्ट्रा मिला रनिंग करने का, तो उनका रनिंग क्वालिफाई हो जाएगा आराम से।
तो थोड़ा सा हो गया कि मेरिट वाला स्टूडेंट आपके साथ में आकर के कम्पीट करेंगे, ठीक है। अब बात है कि नॉर्मलाइजेशन में कितना नंबर मिलेगा आप लोग को, उस हिसाब से देखिए रिजल्ट आ गया। जैसे मान लीजिए जैसे रिजल्ट आएगा, रिजल्ट के साथ में एक पीडीएफ आएगा, उसमें जिसका इसका नाम रोल नंबर रहेगा, मतलब बता दे बता दिया जाएगा कि आप लोग फिजिकल के लिए क्वालिफाई हैं, आप लोग का फिजिकल होगा। तो समझ लीजिए आप लोग पास हो गए, ठीक है। और फिजिकल के लिए अच्छे से तैयारी करते रहिए। और बारह गुना इस बार रिजल्ट है, मतलब समझिए कि तीन लाख प्लस स्टूडेंट को फिजिकल के लिए बुलाएगा, ठीक है। तो पहले भगवान से प्रार्थना कीजिए कि आप लोग का जो है फिजिकल वाले लिस्ट में नाम आ जाए, फिजिकल कर लें। और देखिए सब कोई कटअप कटअप पूछता है, मेरिट कितना जाएगा, हाई जाएगा नहीं जाएगा। अरे जब रिजल्ट आएगा ना उसी समय फिजिकल का जो कटअप जाएगा उसी से पता चल जाएगा कि मेरिट का क्या क्वालिटी रहने वाला है इस बार। और पिछले साल का मेरिट वाला एक तो वीडियो हम बनाए हैं चैनल पर, या आप लोग कोई क्या बोलते हैं पीडीएफ भी देख लीजिएगा पुराना साल वाला कि 2018 में कितना कटअप गया था, हालांकि मैं इसके बारे में सब कुछ बताए थे, तो उससे आपको पता चल जाएगा। और इस बार वैकेंसी भी कम है, नेगेटिव माइनस मार्किंग है, तो माइनस मार्किंग के कारण तो हम ऐसा ज़रूर हंड्रेड परसेंट कन्फर्म होकर बोल सकते हैं कि मेरिट हाई नहीं जाएगा, क्योंकि इस बार बहुत सारे कैंडिडेट का रॉ मार्क्स जो है बहुत कम है। मतलब विश्वास नहीं होता था कि वो कैंडिडेट इतना कम नंबर लाएगा, लेकिन लाया। इसका मतलब है कि क्वेश्चन का लेवल हाई था और क्वालिटी भी थोड़ा सा अच्छा था, इसलिए मेरिट हाई नहीं जाएगा, आप लोग टेंशन ना लीजिए। और फिर समय मिलेगा इसी प्रकार से हम लोग बातचीत करते रहेंगे और अच्छे से रहिए, एकदम खुशी रहिए, एकदम मगन रहिए, कोई टेंशन नहीं लेना है, समझे कि नहीं। एकदम हंसते खेलते रहिए, लाइफ में कुछ नहीं है, सोचना ही नहीं है कुछ, अपने आप में रहिए, किसी दूसरे से कुछ लेना देना नहीं है। आपका बिगड़ेगा आपका बनेगा, बस काम खत्म है। चलिए फिर मिलते हैं बहुत जल्दी, धन्यवाद, जय हिंद।